लोगसभा चुनाव का महा पर्वश शुरू हो चुका है लोगसभा चुनाव में वोटिंग के पहले चरण में यूपी और उत्राखंड दोनों प्रदेशों में 2019 के मुकाबले कम फीसिदी मतदान हुआ यूपी की बात की जाए तो सहाराणपूर में सबसे जादा 66.65 प्रतिशत वोटिंग हुई है रामपूर में सबसे कम 55.75 फीसिदी मतदान हुआ पहले चरण की बात की जाए यूपी की आठ सीटों को लेकर तो साल 2019 के मुकाबले तकरीबन 5.9 फीसिदी वोट कम पड़े हैं सबाल है कि साल 2019 में कितना अलक ट्रेंड इस बार देखने को मिला है दिखाते हैं आपको इस रिपोर्ट के जरीए लोगसभा चुनाओ 2014 के पहले चरण के लिए शुक्रवार को वोटिंग हुई 21 राज्यों किन सासित प्रदेशों की कुल 102 सीट के लिए वोटिंग हुई देश के सबसे बड़े राज्य उत्रप्रदेश की आठ सीटों पर लोगसभा चुनाओ के पहले चरण में सबसे ज़ादा 66.6-5% मद्दान सहारनपुर में हुआ जबकि रामपुर में 55.75% मद्दान के साथ सबसे पीछे रहा साल 2019 के मुकाबले पहले चरण की सीटों पर करीब 5.9% कम वोट पड़े हैं बिलहाल तो चुनाओ पूरी तरह से शांतिपूर रहा लेकिन वोटिंग प्रतिशत गिनने से सियासी दलों की धर्कने बढ़ गई है तरह के कयास लगाय जा रहा है और यही कारण है कि अब न सिर्फ इन सीटों से जुड़े कई दिगज उम्मिद्वारों बलकि उन से जुड़ी सियासी दलों की धर्कने तेज हो गई है पहले चलण में यूपी की आठ सीटों पर 2019 और 2024 के आकलों पर गौर करे तो 2019 में कुल वोटिंग 66.15% 2024 में कुल वोटिंग 60.25% 2019 में सहारनपुर में 70.83% मद्दान हुआ जबकि 2024 में 65.14% मद्दान हुआ 2019 में कहराना में 67.44% वोटिंग हुई जबकि 2024 में 61.1 प्रतिशत वोटिंग हुई मुरादाबाद की बात करें तो 2019 में 65.4 प्रतिशत वोटिंग हुई थी जबकि 2024 में 60.6 प्रतिशत वोटिंग हुई रामपुर में 63.1 एक साथ प्रतिशत वोटिंग हुई थी जबकि 2024 में 54.7 साथ प्रतिशत वोटिंग हुई है वही अगर पीलिभीत की बात करें तो 2019 में 67.3-7 प्रश्चर मत दान हुआ था जब कि 2024 में ये आकड़ा 61.9 प्रश्चर हो गया यानी कि पहले चरण में उत्रप्रदेश की 8 सीटों में सहारंपुर सीट पर सबसे ज़्यदा 65.9 प्रश्चर और रामपुर सीट पर सबसे कम 54.7 प्रश्चर वोटिंग हुई थी 2019 में इन सीटों में से सहारनपूर में सबसे जादा 70.8 तीन परतिशत और रामपूर में सबसे कम 63.11 परतिशत वोटिंग हुई थी पिछले चुनाओ में इन आग सीटों में तीन पर बीजेपी और तीन पर बीसपी और दो पर स्पी को जीत मिली थी 2019 के लोकसवाद चुनाव में इन आठ स्चीटों में से समीकरण बिलकूल अलग थे तीन पर भारती जनता पार्टी ने चुनाव जीता था जबकि बहुजन समाज पार्टी को भी तीन लोकसवाद स्चीटे मिले थी जब कि समाजवादी पार्टी इन्हें दो सीटें जीती थी 2019 के लोगसवाद चुनाओं की तुल्ला में 2024 का लोगसवाद चुनाओं बिलकूल अलगता है क्योंकि इस बार RLD का गड़ बंधन सीधा भारती जन्ता पार्टी के साथ है और पिछले बार के चुनाओं में RLD समाजवादी पार्टी के साथ में थी तो ऐसे में बिला शक्षुभाद 2024 का लोगसवाद चुनाओं अलग नतीज ये लेकर आने वाला है वही पहले चरण में उत्राखंड की सभी पास सीटों पर हुए मदान की बात करे तो हरिद्वार सीट पर सबसे ज़्यादा 62.3-6 प्रतिशत और अलमोडा सीट पर सबसे कम 46.9-4 प्रतिशत वोटिंग हुई 2019 में इन सीटों में से हरिद्वार में सबसे ज़्यादा 79.18 प्रतिशत और अलमोडा में सबसे कम 52.3-1 प्रतिशत वोटिंग हुई थी पिछले जुनाव में सभी पांस सीटों पर बीजेपी को जीत मिली थी उत्राखंड में शुक्रवार को लोगसभा की पांस सीटों के लिए वोटिंग हुई पूरे राज्ये मगर वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो 55.89% वोटिंग हुई सबसे जादा वोटिंग हरिद्वा लोगसभा सीट पर हुई जहां 62.36% मद्दान रहा इसके अलावा सबसे कम वोटिंग अलमोडा में हुई जहां पर 46.94% वोट लोगों ने किया वहीं आगर बात की जाए 2019 की तो उत्राखंड में 61.5% वोटिंग हुई थी लेकर कई तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं लोगों में इस वार वोटिंग को लेकर पहले की तरह उस्ता देखने को नहीं मिला 2019 के मुकाबले इस बार समीकरण भी बदले हुए हैं क्योंकि साल 2019 में SP और BSP ने साथ चुनाव लड़ा था जबकि इस बार दोनों की राही जुदा है इस बार RLD के NDA में शाविल होने के बाद इस शेत्र में समीकरण काफी हद तक बदले हुए नज़र आ रहे हैं Bureau Report News 18